So good morning friends, welcome to my channel Vestige Success Life. Friends, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप घर बैठे ही बहुत ही आसानी से अपना mobile का यूज़ करके Vestige से अपने bank account को कैसे जोड़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक देखिए ताकि आपको समझ में आए कि इस काम को बहुत ही आसानी से आप कैसे कर सकते हो। फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट है आपसे कि अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। सो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, स्टार्ट करने से पहले आपके mobile में आपका बैंक पासबुक और pan card का फ़ोटो ज़रूर रखिए। अभी हम चलते हैं हमारे mobile स्क्रीन की तरफ। फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपने mobile में क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको टाइप करना है new bank pan. यहाँ पर आपको ऐसे टाइप करना है new bank and pan. आप जैसे ही इंटर करोगे आपको जो सबसे पहला वेबसाइट यहाँ पे ओपन होगा Vestige यूज़र नेम पासवर्ड, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। ये क्लिक करने के बाद आपके पास फ्रेंड ऐसा कुछ एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको आपका आईडी और पासवर्ड इंटर करना है। आईडी और पासवर्ड मैं अभी इंटर कर लेता हूँ। जैसे ही आपने आपका आईडी और पासवर्ड इंटर किया, आपको लॉगिन कर लेना है। फ्रेंड्स, लॉगिन करने के बाद आपके सामने कुछ इस टाइप का पेज आएगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले अपने pan card की डिटेल सबमिट करनी है। यहाँ पर आपका आईडी नंबर पहले से ही होगा। यहाँ पर आपको अपना pan card नंबर इंटर करना है। ये मैं अपना pan card नंबर इंटर कर रहा हूँ। उसके नीचे जो आपको ऑप्शन दिख रहा है चूज़ इमेज, यहाँ पर क्लिक करके अपने mobile गैलरी में जहाँ पर आपके pan card का इमेज होगा आपको वो इंटर करना है। ये देखिए आ गया। और नीचे आपको सबसे नीचे लेफ़्ट साइड में जो चेक बॉक्स दिख रहा है वहाँ पर क्लिक करके आपको जो ऊपर सेव पैन दिख रहा है यहाँ पर क्लिक कर लेना है। अभी आपके सामने एक पॉपअप आएगा जिसमें आपका pan card सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। ये देखिए, जैसे सेव पैन किया हमने, यहाँ पे आपके सामने ये पॉपअप आ गया, thank you for uploading your PAN card. फिर इसके लेफ़्ट साइड में आपको बैंक डिटेल सबमिट करनी है। तो यहाँ पर आपको यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना I F S C code enter करना है। ये मैंने कर लिया। उसके नीचे आपको अपना अकाउंट नंबर और उसके साइड में री अकाउंट नंबर इंटर करना है। उसके नीचे चूज़ इमेज में आपको अपना बैंक पासबुक का फ़ोटो सबमिट करना है। ये मैं अपना अकाउंट नंबर इंटर कर रहा हूँ।
ये मैंने अपना पासबुक अपलोड कर लिया और आपको वैसे ही नीचे चेक बॉक्स पर क्लिक करना है री इंटर अकाउंट नंबर डालने के बाद। चेक बॉक्स पर क्लिक करके आपको ऊपर जो ऑप्शन है सेव बैंक, वहाँ पर क्लिक करना है। और जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे आपके सामने एक पॉपअप आ जाएगा जिसमें आपको देगा कि thank you for uploading your bank account. और फ्रेंड्स, आपको तीन दिन के अंदर आपका bank account और pan card वेरीफाई हो जाएगा। सो फ्रेंड, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए आपको वीडियो कैसी लगी। और फ्रेंड्स, अपने टीम मेंबर सभी में इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि वो लोग भी आसानी से अपना bank account Vestige से जोड़ सके।
सो फ्रेंड, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much for watching. Wish you well.